ये क्या वाकई अल्लाह dua नहीं सुनता? और अगर अल्लाह dua नहीं सुनता तो सुनता कौन है? सुनता कौन है? तो इस अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my channel live MD official में आपका स्वागत है। तुम्हारा भाई एक और वीडियो लेकर हाजिर है। लड़कियों में आजकल देखा जाता है, लेडीज़ में, उनके मुंह से, मैं कई लोगों के मुंह से सुना हूँ कि मेरी dua कबूल नहीं हुई, मेरी dua कबूल नहीं होती। और कई लड़कियां ना उम्मीद भी हो गई, लड़कियों में बोल रहा हूँ ज़्यादातर, कि मेरी अल्लाह मेरी dua ही कबूल नहीं करता, मैंने मांगना ही छोड़ दिया dua, ऐसा ऐसा करके मैं सुना। तो मैंने कहा इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाना चाहिए, क्या वाकई अल्लाह dua नहीं सुनता? और अगर अल्लाह dua नहीं सुनता तो सुनता कौन है? सुनता कौन है? तो इसी टॉपिक पे मैं लेके आया। और जल्दी बहुत रहती है इंसान को कि बस dua मांगू झट से कबूल हो जाए, dua मांगू झट से कबूल हो जाए। तो उसके लिए भी लोग यूट्यूब पे मैं देखा हूँ कई लड़कियों को, जल्दी से कोई वजीफ़ा मिल जाए, कुछ पढ़ लूँ कि दुआएं कबूल हो जाएं। तो इसमें कितनी सच्चाई है और क्या है ये भी देख लेते हैं, और dua कितनी जल्दी कबूल होती है, नहीं होती है और क्या है। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रसूल अल्लाह अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी जो भी मुसलमान अल्लाह ताला को याद करता हुआ बावज़ू, वज़ू के साथ सोता है, फिर रात में किसी भी वक्त चौंक कर उठता है। अब जैसे कि आप समझ ही गए होंगे, वज़ू करके लेट गए, बीच में आँख खुल गई या चौंक के उठ गए, और अल्लाह से दुनिया और आखिरत की भलाई का सवाल करता है, उसी टाइम वो नींद में ही उठता है, तो फिर उसी टाइम जो भी dua मांगता है तो अल्लाह ताला उसे ज़रूर देता है, यानी वो dua कबूल होती है। ज़रूर के अल्फाज है हदीस में, हदीस में ज़रूर देता है। तो एक तो ये हो गई। अब इंसान, ये कितना इजी है, आदमी इसके वजह से ऐसे ऐसे बिदात वजीफ़े करता है। ग्यारह हज़ार बार वो पढ़ लो, पचास हज़ार बार वो पढ़ लो, दस हज़ार बार वो पढ़ लो, पाँच सौ बार ये पढ़ लो, तो ये dua हो जाएगी, ये हो जाएगा। अगर ये चीज़ रसूल अल्लाह अलैहि वसल्लम या सहाबा से साबित है तब तो पढ़ सकते, जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है ना सहाबा से, तो ये बिदात हो गई और गलत भी है, पढ़ना ही नहीं चाहिए। तो खैर अब लोगों को तो इल्म होता नहीं, यूट्यूब पे सुन लिए, पढ़ना चालू हो गए। ये कितना ईजी है, आप वज़ू करो, सो जाओ, और रात में उठता ही है इंसान हंड्रेड परसेंट चौक के, बाथरूम के लिए, पेशाब के लिए, क्या प्रॉब्लम है, dua मांग लो। अब इससे चलते हैं दूसरी हदीस की तरफ। ये भी हदीस बहुत मशहूर और मारूफ है, आप ये सुने भी होंगे ये चीज़ को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तीन dua ज़रूर कबूल होती है, उनकी कबूलियत में कोई शक नहीं। मतलब तीन dua ये आप सुने होंगे पक्का, कहीं ना कहीं आता भी है। पहली बाप की dua, दूसरा, मुसाफिर की dua, आप सफ़र कर रहे हो उसमें ज़रूर dua करें। तीसरा, मजलूम की dua, जो बूढ़े मजलूम लोग होते हैं या किसी को मांगने वाले भी अक्सर मजलूम मिल जाते तो उनसे भी dua की दरख्वास्त बोल दिया करें कि भाई dua करो। तो अब बाप की dua भी कबूल होती है, मुसाफिर सफ़र करता है इंसान तो उसमें तो जिन जिन भाइयों की शादी नहीं हुई फटाफट जाएं और अपने अब्बा से कहें कि मेरे लिए शादी की dua कर दो <laughs> निकाह के लिए। खैर आप अपने अब्बा से कहा करिए, मैं भी कहता हूँ बराबर अपने अब्बा से कि अब्बा मेरे लिए dua कर दीजिए, मैं ये हो जाए वो हो जाए, इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, जायज़ चीज़ों के लिए बोल रहा हूँ मैं, मांग सकते हैं। अब जो लोग जल्दी मचाते हैं, जैसे कि dua बोलते कबूल नहीं होती, क्यों नहीं होती? अब मैं रीज़न बोलता हूँ, इसका क्या रीज़न है। ये <clears throat> सही बुखारी की रिवायत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बंदे की dua कबूल होती है जब तक कि वो जल्दी ना करे। बंदे की dua कबूल होती है जब तक कि वो जल्दी ना करे करे और कहने लगे कि मैंने dua की थी पर मेरी dua कबूल नहीं हुई। अब इसके माने, अब आप सोचेंगे कि इसके क्या माने हैं, मतलब समझ नहीं पाए। जैसे आपने dua मांगी तो सबसे पहली चीज तो आपको अल्लाह पर यकीन होना चाहिए, और फिर आप बिल्कुल पुख्ता एकदम पक्के इरादे से dua आपने की है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर की है, तो आपकी dua हंड्रेड परसेंट इंशाअल्लाह कबूल होना है। वो कहीं भी कबूल हो, यहाँ या वहाँ कहीं भी होती है dua कबूल। दूसरी, अगर यकीन नहीं है, आप dua मांग रहे हैं, दाएं बाएं देख रहे हैं, मन में ख्याल दूसरा चल रहा है, तब तो आपकी dua कबूल नहीं होगी। ये लिख लो आप, dua कबूल नहीं होने वाली। दूसरा, dua मांगा आज, दो हफ्ते या एक हफ्ते बाद, अरे dua मांगा था यार कबूल ही नहीं हुई, हट, वो भी कबूल नहीं होती, वो भी कबूल नहीं होती। ऐसे नहीं, आप dua मांग के अल्लाह पर यकीन रख के भूल जाओ कि मैंने मांगा है अल्लाह से, अल्लाह देगा और कभी देगा, वो वो अपने हिसाब से उसका सही टाइम है। देखो दरअसल हमको क्या है, हमारे पास इल्म गैब नहीं है, राइट, हमें कल का नहीं पता, तो हमें क्या मालूम कि हमारे लिए कब क्या सही है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को इल्म गैब है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को कल क्या होने वाला है, कल क्या हो चुका, सब मालूम है। इसलिए जब वो हमें ये चीज़ देता है तो हमें गौर करना चाहिए कि वाकई हमने dua कब मांगी थी। आपको यकीन नहीं होगा, मैंने dua मांगी है, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबह dua मांगी, शाम को कबूल, मानेंगे आप? और मैंने गौर किया, गौर करना चाहिए आपको, सुबह मांगी शाम को कबूल हो, और एक dua मांगी थी वो तीन साल के बाद कबूल हुई, तीन साल लग गए dua कबूल होने में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं बोल रहा हूं ना, होती है dua कबूल और हो गई और मिला भी वो चीज तीन साल के बाद, और एक सुबह मांगा था शाम में। तो अल्लाह ताला को बेहतर पता है मेरे बारे में कि मुझे क्या चाहिए, लेकिन मैं सोचता हूं कि नहीं हमें अभी चाहिए, हमें अभी मिल जाए, लेकिन अल्लाह ताला को मालूम है कि इसको अभी नहीं चाहिए, अभी नहीं देना है, अभी इसकी जरूरत नहीं, लेकिन हमें लगता है ऐसा, लेकिन हमारे लगने से नहीं होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बेहतर पता है और वो इल्म गैब जानता है, मैं नहीं जानता, इसीलिए दुआएं कबूल होती। समझ गए आप? सफर में रहो तो dua करो और dua जल्दी मत करो, मांग के भूल जाओ कि हमने मांगा है अल्लाह से, अल्लाह देने वाला है और अल्लाह के सिवा दे कौन सकता है भाई, कोई और भी है क्या देने वाला? तो ना उम्मीद मत हो, ठीक है। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, स्पेशली लेडीज को टैग करो, लेडीज लोगों को भेजो, शेयर करो। ये लोग लेडीज लोग बहुत जल्दी मताते लड़की लोग। तो आज के लिए बस इतना है, इस वीडियो को भाई शेयर होना चाहिए, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद।